लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइकन को प्रेस करें डिडियन तु अपनी उस दुनिया से बाहर निकल कर बारूत के जहेर पर बैठ गया है और शिरा वो चिंगारी है जो किसी भी वक्त आग बनकर बारूत में लग सकती है पर खुरदार इनसान जो सोचता है वो होता नहीं और जो हो जाता है वो कभी सोचा नहीं होता हाँ, जो तबाही मैं तरह करने वाला हूँ, तुने खुआप में भी नहीं दिखाओगा तबाही करने की बारी अब मेरी है शिरा मेरी, मैं शार्ख से भी खादरनाक हूँ जो मांच भी खा जाया और खून भी ना छोड़े, बाप के बाद बेटे के खून की बारी है जिले लो, तहाँ, चिला कर धमकाओ मत, क्योंकि मैं चिलाओंगा तो पानी में मचलिया मर जाएगी और शायद खड़े खड़े तुम भी मुझे गुस्सा मत दिलाओ शेरा, क्योंकि मारना और मरना मेरी पुरानी आदत है इतनी चिताएं दिखाऊंगा की अंधे हो जाओगे शकुंतला की चिता, शशी की चिता, तुम्हारी मा, तुम्हारे भाई, तुम्हारी महबुश्याद डीडियन क्या हुआ आप लोग किसे बुला रहे हैं कुछ नहीं मेरे डीडियन कंपनी के जूते बड़े सक्त है ना इनके नरम पाउं पे पड़े तो ये चीख पड़े मेरे जूते का नाम लेकर डीडियन क्यों है न खेरा आप ऐसे कंपनी के जूते पहनते हैं क्यों है क्या करूं इन कीडे मकॉड़ों की आदत है मेरे पाउं से जिमट कर मेरा खून चूस लेते हैं मेरा खून बहुत मीठा है ना ऐसा डॉक्टर कहते हैं शायद इसलिए लेकिन मैं जूतों से इन केड़ों के मुझ के साथ-साथ इनका जिसम भी मिट्टी में मिला देता हूँ मिट्टी में एक मिनट शेरा कल हम अपनी नई जिन्दगी का पहला जनम दिन मनाने जा रहे हैं तुम जरूरा ना हमारे पुरान अंगले पर जहां बहुत पहले तुम्हारे पिता जी आये दे जी हां पिता जी की पुरानी दोस्ती निभाने के लिए और आपकी नई जिन्दगी का पहला चनम दिन मैं जरूर मनाने आऊंगा चैशिरवाली के अज रात होने से पहले इन दो जिन्दा जिस्मों को मुर्दा बनाना है मुर्दा समय लीजे यह मुर्दा हो गए अब तो यह शेरा वाली के पास जाकर ही बोलेंगे क्या यह शेरा वाली है कुर्स कुर्स! कुर्स!। तेरा थे मेदे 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 कुर्दा थेरा! अजय को वेदे वे तेरा! कि या तिया या यह यह जिए बगवास करता है यह खुन मैंने नहीं किया शागुंता लजबी इस पार्टी में खुण हुआ है पार्टी में बुला कर इस पर क्या गया है आप पुलीस को फोन किजिए किंगे मरने वाला अद्मी कभी जूट नहीं बोलता और उसका बयान इस वीडियो कैसे आप पुलीस को फोन किजिए इस पिछारे को मार डाला कौन है इसको रिष्टा क्या है आप से आप बोलते की नहीं यू आर अंडर अरेस्ट मिस्सर दीननाथ लेकिन दीननाथ खुनी कैसे हो सकता है जिस इंसान को इतने सालों बाद एक नई जिंदगी मिली हो अपना घर अपना परिवार मिला हो तो फिर वो ऐसी जिंदगी को ठुकड़ा कर मात को क्यों गले लगाएगा मेरे पिदाजी दिन दर्शर्मा को भी इसी शहर में दीननाथ के यहां नई नॉकरी के साथ नई जिंदगी मिली थी तो उसे खुन करने के जड़ वसी उससे तुले जाजास का क्यों किया दीन दियाल की सजार खुन से दीननातका क्या तालुक? तालुक है, जिस तरह चोली का दामन से, जिसम का साह से, जिसे आप दीननात कहरी ही है, वह दीननात नहीं, बेशा बत देशतरोई डीडियेन है, एक दहशी दरिम्ना है वो. क्या? दीननात डीडियेन है? जी हाँ शकुंतौला दवीद दीनानाथ ही डीडियन है नहीं हाँ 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 एहसान परामोश मतलब परस दीनानाथ वो महान इंसान है जिसके पैरों में आकर शैतान भी बैठ जाए तो देवता हो जाए ऐसे महान इंसान पर कीचर उचालते हुए तुझे शरम नहीं आती नहीं मा तुचाहे मेरा गलाद अबादे आज मैं उस आद्मी को बेनकाब कर रहा हूँ जो बीस साल पहले दीनदार शर्मा के नाम से जुर्म किया करता था उसके बाद उसने अपना नाम दीनानाथ रख लिया फिर जहास को बाम से उड़ा कर खुद को सिंदा से मुर्दा बना कर आज चुर्म की तुझे में डिटीन बन बढ़ा उसने ना जाने मुझे कितनी बार मानने की कोशिश की लेकिन मैं हर बार बच जिया कही मेरे जरिये उसके असलियत पुलिस रिकार्ट से बाहर निकल कर उसके गले में फासी का फन्ना ना बन जाए और तुम सब लों के साथ जफ़ात कर नाटक करके तुझा जी के बाद तुम सब को खत्म करने आया था हम तो मर जाते लेकिन दिने लादे सिर्व एक ही गलत की थी उसने रोबट को मेरा नाम नहीं बताया जी हाँ शगुंतावा देवी उसने रोबट को मेरा नाम नहीं बताया जिसका फाइदा अमर और मैंने उठाया पाटी में पहुचने से पहले हम दोरे रोबट के घर पहुचे और अट उट कुटे मार दिनाराथ मार इसे जिरानाथ मार जिरानाथ जिरानाथ मार शेकुंतला जी 18 साल पहले ना खुन करने पर भी आपने मेरे पिताजी को सजा दिलवाई थी आज मेरे खुन करने पर उस खुन के बजले सजा आप डीडियन को दिलवाएंगी तभी आपके अब लिखाई हुई कसम पुरी होगी आपका प्राश्रित पुरा होगा नहीं जीजी नहीं आप ऐसे नहीं कर सकती मेरे सुहाग को बचाने के बजाए मैं उसको भासी की सजार नहीं दिला सकती मेरे सुहाग मुझे पर्दू के बाद मिला है मैं सुहागन हुचीजी मैं सुहागन नहीं चाहते हूँ जीजी इस वीडियो कैसेट पर फिल्म आईगी यह फिल्म जो अदालत देख चुकी है तुम्हें मुझरिम करार देते हुए ताज आते हैं ठेरियो जट साब जट साब जट साब दोस्तों को इंसाब दिलाने के लिए तो मैंने जिंदगी भर मुकद में लड़े हैं मगर आज अपनों को सही इंसाब दिलाने के लिए आई हूँ जट साबिभी My Surah गातिव दिलाने में अच की हगदार अण। जटिज़के लिए मुझे लिए लिए आम किह ईंसाब से किस सजा का हगदार मैं नहीं हूँ गभराऊं मदे ननात सजा उसी को मिलेगी ज़ह सजा का हगदार हो तुम्हारा हग देलाना हमारा फर्स है ये लो इस वकालत नामी पर साइन कर दो आप मुझे बचा लेंगी ना हाँ यूर आउनर इस वीडियो कैसिट में एक मरती हुए आदमी का बयान कि दीननाती इसका खून कर दिया सरासर जूट है गलत है इन पर इल्जाम है शकुंदाला जी ये आप क्या कर रही है यूर आउनर बीच में किसी को बोलने की अजासत में दी जाए आप शांत हो जाए यूर आउनर आज से 18 साल पहले दीन दिया शर्मा जैसे एक मासूम इंसान पर भी एक सुन्दरदास नाम की बियोपारे की खॐन का इल्जाम लगा था वो केस भी हमारे आदालत में पेश हुआ था उस मरते हुए सुन्दरदास के बयान के मताबिक उस दीन दिया शर्मा को उम्र कयित के सजा हम नहीं दिलवाई थी देन डिया शर्मा उम्र कयित के सजा काटने के बाद हमारे घर आए और उसने अपने आपको गोली मार दी ये थाबित करने के लिए कि बहुत सुनदर्दास का खुनी नहीं था इसलिए हम किसे मरते हुए आदमे का बयान नहीं मानते शकुंतला जी, मैंने आपको दिनालाद के खिलाब उसके खुनी मुझरीब होने के सबुद ला कर दिये और आप है कि उसे बेगुला सबित करने के कोशिश कर रही है यॉर ऑनर, हम पहले भी कह चुके हैं कि बीच में किसी को बोलने की इजासत ने दी जाए मैं बोलूगा, चिलना चिलना कर बोलूगा, हर जूट के खिलाब बोलूगा ये कादिन है, कानूर इसे छोड़ भी देगा, तो मैं इसे जल से मौट ढ़नूगा आप ज़स्बात में आकार अपने बहन को बचाने की कोशिश में हमारे ज़स्बात से खेल रही हो दिनानाच, मैं तुझे नए छोड़ूगा, दिनानाच दिनानाच जी वो महान इंसान है जिन उन इसी शेरा की पिता दीन दिया शर्मा को अपनीया नोकरी दी एक अच्छा मकान दिया, अच्छी तनख्वा दी, इतना ही नहीं ये रॉनर जब दिन दिया शर्मा पर सुन्ददास की खून का इल्जाम आया तो दिनानाच जी ने दिन दिया शर्मा को बचाने के लिए पानी की तरह रुपया बहा दी दिन रात एक कर दी और इसकी गवा खुद दिन दिया शर्मा की पत्नी शांती दे दी है और रॉबर्ट जिसका खून हुआ वो तो एक वॉंटट मुझरम था प्लेन में बम रखनी वाला इंसानी जिंदगियों का गातल दिनानाच जी जैसे बाई जिर शेहरी का रॉबर्ट जैसे मुझरम के साथ क्या रिष्टा हो सकता है दिनानाच, क्या तुम्हारा रॉबर्ट के साथ कोई रिष्टा था? जी कोई रिष्टा नहीं था क्या तुम उसे कभी मिले थे? किसी पार्ट में, किसी फंक्शन में या किसी बिजनिस डेलिंग्स में? जी बिलकुल नहीं ये पॉइंट नोट किया जाए कि दिनानाच जी का रॉबर्ट की साथ कोई तालुख नहीं था और जब कोई तालुख ही नहीं था तो भला दिनानाच जी रॉबर्ट का खून क्यों करेंगे? हो सकता है कि यही रॉबर्ट इनका पुराना दुश्मन रहा हो हो सकता है कि रॉबर्ट का रिष्टा उसी गैंग से हो जिन्होंने शेरा की पिता दीन दियार शर्मा को उम्रकेट के सजा दिलवाई और जब दिननाजी ने दीन दियार शर्मा को बचाने के पूरी कोशिश की तब उसी मुझरिम रॉबर्ट ने उस प्लेन में बम रख दी जिस प्लेन से दिननाजी विदेश जा रहे थे और आज जब दिननाजी बरसों बाद सही सलामत वापस लोटे तो उसी गैंग ने अपनी पुराने जुर्म को चुपाने के लिए उस राज़दा रॉबर्ट का खून कर दिया हो और इल्जाम दिननाजी के सर पर थोब दिया हो यौर अनर अब आप भी फैसला कीजिए ये इंसान भला पूनी कैसे हो सकता है जबकि इनका और रॉबर्ट का कोई रिष्टा ही नहीं था क्यों दिननाजी ये कोई रिष्टा नहीं था ये तस्वीर रॉबर्ट की है इस इंसान से आपका कोई तालुक नहीं था जी नहीं, बिलकुल नहीं है यौर अनर, ये वो ऐल्बम है जो रॉबर्ट की पुरानी मकान से बरामत हुई है यौर अनर इस रॉबर्ट के साथ इनका कोई रिष्टा नहीं है ये देखिये यह मिस्टर दीना नाम जिनका रॉबर्ट के साथ हाथ मिलाती मुस्कुराती हुई तस्वीर है और यह कहता है कि इनका रॉबर्ट के साथ कोई तालब नहीं था शकुबला देवी आप मुझे भासाने आया मेरी वकालत करने इतनी पड़ी लिखे होने के बावजूद आप यह नहीं जानते हैं कि फोर्टोग्राफिक ट्रिक से किसी के भी शरीन पर किसी का भी चेरा लगाया जा सकता है यह तत्वीर मेरी नहीं है मगर इस खत का क्या जवाब है तुमारे पास जिसमें तुमने लिखा है रॉबर्ट तुम प्लेन में बॉम रखोगे और इसके बाद हम दुनिया की नजरों में मर जाएंगे और फिर से पुराना दीन दियाशर्मा जिन्दा हो जाएगा वो दीन दियाशर्मा जिसका असली मेरा नाम लिख दे इसका मतलब यह नहीं कि वो खत मैंने लिखा है क्या कुंतला देवी आप अदालत में कोई और थोस्तबूत पेश कीजिए मैं हूँ टी डी एन हाँ हाँ मैं हूँ दीन दयाल शर्मा कल का दीनानात और आज का टी डी एन दुश्मनों को मारना और फिर खुद मर जाना मेरी पुरानी आदत है कभी खानून को मार के मर जाता हूँ तो कभी इनसाफ को मार कर जी जाता हूँ क्योंकि मारना और मरना मेरी पुरानी आदत है अब तुम ये भी कहोगे कि ये आवाज भी तुम्हारी नहीं है यही है वो कातुल वो मुझ्रम जो कानून की आंकों में धूल जोग रहा है इसने अपने जुर्म को चुपाने के लिए सुन्दरदास का खून किया था यह रॉनर इसने शेरा की पिता को अपने या नौकरी दे कर कोई अहसान ने किया था बलके फाइदा उठाया था दीन देयाल शर्मा के नाम का क्योंकि सुन्दरदास इसे सिर्फ दीन देयाल शर्मा के नाम से जानता था मरती वक्त वो दीन देयाल दीन देयाल के के पकार रहा था च्योंकि दीन आनात का असली नाम था जग साब जोट बोल रही है मेरा नाम दीन दयाल नहीं है नहीं है देखे जग साब कि आदमी अपना नाम बदल सकता है अपना चाहरा बदल सकता है लेकिन अपनी आखों की पुथ्लियों को नहीं देखे देखे इनकी आखे यही है वो दिन दयाल उर्फ डीडियन जिसने मेरी जिन्दकी तबहा कर दी मेरी जग की कुछ से चींदी मुझसे एक बेकसूर इंसान के लिए गलत वैसला सुनाकर एक बहुत बड़ा पाप करवाया कानून अब मेरा चलेगा जट साब इन साब अब मैं लिखूंगा मौत की आवादों से अजाओ खवरदार कोई आगे बड़ा तो जट साफ जीडियन को पकटना इतना असाद नहीं चलो इससा घंतला देनी अगर कोई सामने आया तो इस कानून की रखवाले के साथ उसे भी गोली मार दूँगा अजाओ शाजो मेरी दीडिका आपने आपको कानून के हवाले करतो अजाओ मेरे सामने से वे वाखू वालत अजाओ शाषे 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 अिर्ण वजय सकति वालो कर दो तो करें। यहां से चलती है डीडियन की अडालत अब मैं तुम्हें बताऊंगा सजा कैसे सुनाई जाती है भासी से लटकाए जाने वाली सजा मौत तो तुमने मुझरुमों को बहुत सुनवाई होगी मगर आज मैं अपने इन हाथों तुझे ऐसी मौत धूंगा जिसे देखकर शरीर को मुक्त करने वाले यम्राज का भी कलेजा पच आएगा मेरे दिमाग सही नहीं मेरी सांसों से भी जहर निकलता है और मैं अपने दुश्मरों को जहर देकर माता हूँ देखना चाहती हो जान निकल गई ना शगुंतला देवी में बहुत ही कमीना हरामी और जलील किसम का इंसान हूँ जिस तरह तुमने मुझे अदालत में फसाया था उसी तरह मैं तुम्हें इन सांपों में फसाकर तड़पा कर तुम्हारा ये गोड़ा जिसम काला कर दूगा काला जिडियन आस तरी इस लंगा को जलाने के लिए शेरा का भाई हमार आया है गोड़ बैरे गोड़ और कौन-कौन आया है हमारी रियासत में जिडियन और तो से पंजा लाने वाले काल ठेक तुस्से लड़ने मर्द आया है हो छेर की कगार में बकरी की चूटी हुई सिंग लेकर लिडियन से चक्राने आया है अपनी मौद की गून सुन मैंने इसे वादा किया था कि मैं इसे इसनी चिताएं दिखाऊंगा कि अंधा हो जाएगा अब इससे पहले कि इसकी आखे निकल जाए चल सबसे पहले मैं से तेरी चिता दिखाता हूं चाल कर अब एो कर अब ए घून बाएब ट्राप झाल! कर दो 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 कर झालो कोुछ देन जे सांगॡ़ है, तो औल्रीजा, पालो करे घाे डी किया थेंग, ते में ते प्रेमी फॉत書 बाद सांगत संक करें तेरे इंग crust Demon ऐस हम एके पंभाय थाहितनर कालता है Kola के और भर कॉंभा है कि ऑर पेखंत नयुकalten करने प्राव करें आज तक इनके साहरे तेरे फासों से जहर निकलता था आज तेरे मीठे खुन में यह अपना जहर भरेंगे आज भरेंगे आज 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 आजो आज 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 बात ये निकलता तेरे पापकी मौत से और खत्म होगी तेरी लाश पर ये रेमोट कंट्रोल देख रहा है अब तुम लोगा तमेट मैं अपनी पूरी रियास्त दुड़ा कर जा रहा हूं तुम अर कर जा है मैं अपनी लेत्षारा तुम लेँ। झाल झाल शगुंतला जी इस देश्द्रोही का दर को फासाने के लिए मैंने रोबट का खून किया कानून का कुनेगार भी हूँ और सदा का हगदार भी मगर मेरी आप से गिंती है जो जज की कुरसी पिता जी के मनने के बाद आपने छोड़ी थी आप उसे फिर से सुकार करने है कानून और जुर्म के उस लड़ाई में जीत आपकी हुए I, Shakuntala Devi Verma, having been appointed judge do swear in the name of God that I will bear true faith